आज हम बताएंगे आप सभी लोगों को Widal test by dilution method, जो स्लाइड मेथड से Widal टेस्ट लगाते हैं वो कैसे करते हैं। Widal टेस्ट मेनली करते किस लिए, जो मेनली typhoid fever होता है या enteric fever, उस कंडीशन में हम Widal टेस्ट करते हैं। Widal टेस्ट दो मेथड से होता है, एक आप कर सकते हो रैपिड कार्ड मेथड से और दूसरा डाइल्यूशन मेथड से। तो डाइल्यूशन मेथड से आज हम आपको बता रहे हैं स्लाइड द्वारा कैसे। तो उसके लिए क्या लेते हैं, देखिए उसके लिए जो हम लेते हैं किट लेते हैं। उस किट में ये क्या रहेगा, इसमें दो टाइफी रहते हैं और दो पैराटाइफी। टाइफी रहता है Salmonella typhi ओ, और ये देखिए ये है Salmonella typhi एच। अब इसके दो पैराटाइफी रहेंगे, पैराटाइफी रहेगा ए एच और दूसरा पैरा ये है पैराटाइफी ए एच, और एक दूसरा पैराटाइफी होगा वो होगा बी एच। टाइफी होता है ओ, ये है देखिए पैराटाइफी बी एच। जो ब्लू वाला है हमारा वो है Salmonella typhi ओ, रेड वाला है Salmonella typhi एच, और जो ये ये है पॉजिटिव कंट्रोल। पॉजिटिव कंट्रोल लेते हैं चेक करने के लिए कि हमारा ठीक है या नहीं, मतलब पॉजिटिव कंट्रोल पॉजिटिव आ रहा है या नहीं। तो इसके लिए क्या लेंगे, देखिए ये है माइक्रोटाइटर प्लेट, और जो भी टेस्ट करते हैं ये सीरोलॉजिकल टेस्ट है। ये टेस्ट हम करते हैं प्लेन वाइल से और सीरम के, इसके लिए हमें सीरम चाहिए होता है। Forty to fifty microlitre sample लेते हैं। तो ये देखिए हम लगाएंगे, पहले क्या लगाएंगे, Salmonella typhi ओ, तो हमने ये मेंशन कर दिया मार्कर से Salmonella typhi ओ, और अब ये Salmonella typhi एच, ठीक है, Salmonella typhi एच। अब इसी के हम पैराटाइफी लगाएंगे, Salmonella paratyphi ए एच, और दूसरा पैराटाइफी होगा Salmonella typhi paratyphi B H. और क्या लेते हैं इसके लिए, सीरम। सीरम से हम ये टेस्ट लगाते हैं, ठीक है। ये Salmonella typhi ओ एच, ये पैराटाइफी ए एच और बी एच। इसमें देखते क्या है, एग्लूटिनेशन देखते हैं। अगर एग्लूटिनेशन हमारा शो हो रहा है तो पॉजिटिव है, और नहीं शो हो रहा है तो फिर ये निगेटिव है, ठीक है। तो हम इसके लिए क्या लेंगे, प्लेन वायल लेंगे। प्लेन वायल सेंट्रीफ्यूज की हुई प्लेन वायल होगी, जिसमें क्या रहता है, सीरम। सीरम सेपरेट करके 50 माइक्रोलीटर के समथिंग हम सैंपल ये लेंगे। हम ये हमने ले लिया है सीरम। अब ये वन टू टू ड्रॉप डाल देंगे इसमें। फर्स्ट के लिए लिया Salmonella typhi ओ के लिए, ये सेकंड में लेंगे। अब यहाँ पे थोड़ा कम है तो एक ड्रॉप और लेंगे। इसके बाद हम क्या करेंगे, वही लेंगे Salmonella paratyphi के लिए दो दो ड्रॉप, कोई एक से दो ड्रॉप हम समथिंग वही forty to fifty microlitre sample की हमें आवश्यकता पड़ती है, ठीक है। ये करते किस लिए, जो typhoid fever होता है या enteric fever होता है उसकी जांच करने के लिए हम ये। अब फर्स्ट हम क्या लगा रहे थे, Salmonella typhi ओ, तो उसका हम रिजेंट लेंगे Salmonella typhi ओ का, ये लिया, वन टू टू ड्रॉप हम डालते हैं। अब दूसरा हम किसके लिए लेंगे, Salmonella typhi एच का रिजेंट लेंगे, और वो डालेंगे साल्मो, ये है Salmonella typhi एच। अब लेंगे हम क्या, Salmonella paratyphi A H और Salmonella typhi paratyphi B H. ये है Salmonella paratyphi A H, तो वन टू टू ड्रॉप इसका डाल दिया, ठीक है। और अब लेंगे Salmonella typhi बी एच, जो हमने लिख के भी मेंशन भी कर रखा है हमने मार्कर से, वो लेंगे, ठीक है। ये इसे Widal test क्यों बोलते हैं, क्यों ये इसे जो डिस्कवर किया था वो गॉर्जियस विडाल ने डिस्कवर किया था, जिस वजह से इसे Widal test भी बोलते हैं, ठीक है। ये enteric fever या typhoid fever के जांच के लिए करते हैं। ये हमने Salmonella paratyphi बी एच का ले लिया। अब इसके बाद हम क्या करते हैं, मिक्सिंग रॉड लेंगे और मिक्सिंग रॉड से हम इसे मिक्स करेंगे। ये याद रखना कि जो इसका होल है उस एरिया से ये बाहर नहीं जाना चाहिए, जैसे बाहर जाता है तो आप उसे साफ़ करेंगे, क्लीन कर देंगे, ठीक है। अब इसे आप क्या करेंगे, मतलब आसानी से मिक्स करेंगे बिल्कुल आराम से। उसके बाद अगर मिक्सिंग मिक्सिंग रॉड के बाद अगर आपके पास रोटेटर है तो रोटेट करिए, नहीं तो आप इसे हाथ से रोटेट करेंगे। उसके बाद क्या देखेंगे, एग्लूटिनेशन अगर शो होगा तो पॉजिटिव है और नहीं शो हो रहा है तो नेगेटिव है, ठीक है। Widal अभी हम क्या कर रहे हैं, इसे रोटेट करेंगे, उसके बाद देखेंगे एग्लूटिनेशन अगर हमारा शो होगा तो हमारा Widal पॉजिटिव रहेगा और नहीं शो होता है तो नेगेटिव रहेगा। ये हमारा होता है भाई स्लाइड मेथड
जो डाइल्यूशन से लगाते हैं।
देखिए ये ओ है हमारा, ओ भी निगेटिव ही आ रहा है, उसमें शो नहीं हो रहा है। एच में भी हमारा एग्लूटिनेशन शो नहीं हो रहा है। उसके बाद जो पैराटाइफी हमने दो लगाए हैं ए एच और बी एच, उसमें भी देखिए तो उसमें भी कहीं भी एग्लूटिनेशन शो नहीं हो रहा है। शो नहीं हो रहा है तो इसका मतलब है ये हमारा निगेटिव है। ये आप देखिए, अगर पॉजिटिव देखिए, हमने पॉजिटिव का दूसरा लगाने की कोशिश किया तो इसमें ये देखिए एग्लूटिनेशन शो हो रहा है तो पॉजिटिव दिख रहा है। Thanks.